दोस्तों अनबॉक्सिंग करते हैं Philips Blender Series 3000। इसका मॉडल नंबर है HR2041। ये 450 वाट का ब्लेंडर है। इसमें हमें टोटल तीन जार मिल जाता है। ये ब्लेड मिल है, ब्लेड मिल में टोटल चार ब्लेड है। ये चॉपर है, चॉपर में दो ब्लेड है और एक 1.9 लीटर का जूसर जार मिल जाता है। इसमें और एक मॉडल आता है 600 वाट का, उसकी प्राइस थोड़ी ज़्यादा रहती है। मैं आपको उसका पिक्चर दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये 600 वाट का ब्लेंडर है। इसकी प्राइस है सऊदी में लुलु में 159 रियल, तो इंडिया का हो गया तीन हज़ार तीन सौ रुपये। और ये 450 वाट का है, ये थोड़ा सस्ता रहता है। इसकी प्राइस मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये भी मैंने लुलु से परचेस किया है और इसकी प्राइस है 99 रियल, तो इंडिया का हो गया 2200 रुपीज़। तो जल्दी से हम इसे अनबॉक्सिंग करेंगे। चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेगी। सबसे पहले बॉक्स को देख लेते हैं। Philips Blender Series 3000, दो साल का हमें इसके साथ वारंटी मिलता है। तो दो साल में अगर ब्लेंडर खराब हो जाता है तो आपको सर्विस सेंटर से नया आपको मिलेगा। साइड से देखिए बॉक्स को, Philips Blender 3000 सीरीज। यहाँ पे तीन पिक्चर दिया गया है। जूस का पिक्चर है, चटनी का पिक्चर है, स्वीट का पिक्चर है। तो आप मिक्सर मशीन में जूस भी रेडी कर सकते हैं। बादाम मिल्क है, मिल्क शेक है, चॉकलेट मिल्क है, मसाला चटनी भी रेडी कर सकते हैं, या फिर कुछ स्वीट का आइटम है वो भी आप ग्राइंड कर सकते हैं। बॉक्स को ये साइड से देखिए, pro blend system, pro blend jar, pro blend motor, 450 watt का हाई कैपेसिटी मोटर हमें इसमें मिलता है। प्रो ब्लेंड ब्लेड्स जो कि मैक्सिमम कटिंग करता है और आप जो भी इसमें ग्राइंडिंग करते हैं, ब्लेंडिंग करते हैं, वो आपको एकदम बारीक करके देगा फिलिप्स का ये ब्लेंडर। और यहाँ पे बहुत सारी लैंग्वेज में उसकी डिटेल है। बॉक्स को ये साइड से देखिए, फिलिप्स 3000 सीरीज, यहाँ पे उसका मॉडल नंबर है HR2041। अलग अलग लैंग्वेज में यहाँ पे उसकी डिटेल है। एक ब्लेड मिल मिल जाता है, एक चॉपर मिलता है, एक प्लास्टिक जार मिलता है 1.9 लीटर का, जिसे जूसर जार भी बोलते हैं। मोटर का क्वालिटी काफ़ी अच्छा है और मोटर जो है थर्मो प्रोटेक्शन मोटर है, मोटर जल्दी गर्म होता नहीं है। यहाँ पे प्रो बेल्ट सिस्टम, मोटर 450 वाट का मोटर है, जार कैपेसिटी है 1.9 लीटर। और यहाँ पे एक फीट मिलता है, तो नीचे रबर का फीट मिलता है, तो आप टेबल पे या फिर किधर भी इसे रखते हैं और चालू करते हैं तो ये किधर भी मूव होगा नहीं। वन स्पीड मिलता है और एक पल्स मिल जाता है। इसमें दो स्पीड नहीं मिलता है, तीन स्पीड भी नहीं मिलता है, ओनली आपको एक ही स्पीड मिलता है और एक पल्स मिलता है। और यहाँ पे डिश वॉशर सेफ। ऊपर से देखिए बॉक्स को फिलिप्स और यहाँ पे ब्लेंडर का पिक्चर दिया गया है। भी बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स का ऊपर ब्लेंडर को कैसे यूज़ करना है, ब्लेंडर को कैसे वॉश करना है, उसके बारे में पिक्चर में यहाँ पे डिटेल दिया गया है। सबसे पहले ये यूज़र मैनुअल को बाहर निकाल देते हैं। तो ये यूज़र मैनुअल है और कहाँ कहाँ पे इसका सर्विस सेंटर है उसके बारे में डिटेल दिया गया है। जूसर जार को बाहर निकाल देते हैं और ये साथ में इसका लीड है। ब्लेड मिल को बाहर निकाल देते हैं, तो ये ब्लेड मिल है। चॉपर को बाहर निकाल देते हैं, तो ये चॉपर मिल है। अभी ब्लेंडर को बाहर निकाल देते हैं।
बॉक्स में कुछ भी नहीं, बॉक्स को साइड में रख देते हैं। सबसे पहले जूसर जार को देख लेते हैं। तो जूसर जार का जो कैपेसिटी है 1.9 लीटर का है, तो ऑलमोस्ट 2 लीटर, लेकिन इसमें आप 1 लीटर ही जूस बनाए ऐसा कंपनी का मानना है। और जूसर जार का जो प्लास्टिक बॉडी क्वालिटी है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी सॉलिड है। और हैंडल देख लीजिए, हैंडल का भी क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। नीचे देखिए तो ये जो जूसर जार है इसमें टोटल आपको 4 ब्लेड मिलता है। तो आपको इसे वॉश करना है तो ये यहाँ से ओपन होता नहीं है, आपको अंदर से इसे वॉश करना पड़ेगा। लीड देख लेते हैं, तो लीड का भी प्लास्टिक बॉडी क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। और आप जूस बनाने के टाइम पे कुछ एक्स्ट्रा मिल्क या एक्स्ट्रा वाटर डालना चाहते हैं तो ये जो होल है वहाँ से आप डाल सकते हैं। लीड को जार का ऊपर बिठा देते हैं, तो आपको ऐसे घुमाना पड़ेगा तो ये लॉक हो जाएगा। इसे साइड में रखते हैं। अभी चॉपर देख लेते हैं। तो यहाँ पे 30 सेकंड मेंशन किया गया है, तो आप चॉपर को 30 सेकंड तक चला सकते हैं। उसके बाद ब्लेंडर मशीन को रोकना पड़ेगा और जब भी आप ब्लेंडर मशीन दोबारा ऑन करते हैं 30 सेकंड तक ऑन रखें। तो ऐसे 30 सेकंड रोक रोक के आप चॉपर को यूज़ कर सकते हैं। और चॉपर को आपको ओपन करना है तो आपको नीचे से ओपन करना पड़ेगा और आपको इसे क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा। उसके बाद इसे बाहर खींचिए तो ये बाहर आ जाएगा। तो ब्लेड का क्वालिटी देखिए, काफ़ी अच्छा ब्लेड का क्वालिटी है और ब्लेड एकदम शार्पनेस है, तो आपका जो फिंगर है वो भी यहाँ पे कट सकता है। नीचे देखिए, तो आपको अगर ब्लेड को बाहर निकालना है और फ्यूचर में अगर ब्लेड को चेंज करना है तो ब्लेड को बाहर से पकड़िए और इसे क्लॉकवाइज ऐसे घुमाइए तो ये लूज़ हो जाता है, तो ब्लेड बाहर आ जाएगा। और जब भी आपको इसे टाइट करना है तो ब्लेड को अंदर डालिए और एंटी क्लॉकवाइज घुमा दीजिए तो ब्लेड टाइट हो जाएगी। तो ये जो पार्ट है इसका भी क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हैं। और आपको इसे चॉपर में बिठाना है, आपको जो भी ग्राइंड करना है अंदर डाल दीजिए और ये पार्ट को ऐसे लगा के एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो ये लॉक हो जाएगा। ब्लेड मिल देख लेते हैं। तो यहाँ भी 30 सेकंड मेंशन किया गया है, तो ब्लेड मिल को भी आपको 30 सेकंड तक रोक रोक के यूज़ करना पड़ेगा। कंटिन्यू इसे नहीं चलाए, 1-2 मिनट तक नहीं चलाए। और नीचे देखिए, तो इसे भी आपको ओपन करना है तो क्लॉकवाइज ऐसे घुमाना पड़ेगा, नीचे पुल कीजिए तो ये ओपन हो जाएगा। ब्लेड मिल में टोटल आपको 4 ब्लेड मिलता है। ब्लेड का क्वालिटी काफ़ी अच्छा है और ब्लेड काफ़ी शार्पनेस है। ये ब्लेड को भी आपको निकालना है तो ब्लेड को ऐसे पकड़ना पड़ेगा और उसके बाद इसे क्लॉकवाइज ऐसे घुमाएंगे तो ब्लेड बाहर आ जाएगा। और जब भी ब्लेड को लगाना है, ब्लेड को ऊपर से लगा के इसे एंटी क्लॉकवाइज घुमा दीजिए तो ब्लेड टाइट हो जाएगा। तो आपको जो भी ब्लेंड करना है अंदर डाल दीजिए और उसके बाद ऐसे लगा के एंटी क्लॉकवाइज घुमा दीजिए तो ये लॉक हो जाएगा। अभी देखते हैं ब्लेंडर। philips का लोगो यहाँ पे प्रिंट किया गया है, यहाँ पे प्रो ब्लेंड लिखा हुआ है। बटन यहाँ पे है, अभी जीरो पे है, बटन बंद है। यहाँ पे आपको एक ही स्पीड मिलता है, दूसरा स्पीड नहीं मिलता है। तो आपको ब्लेंडर को ऑन करना है तो एक पे लाके ऑन कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन मिलता है पल्स का, तो आप पल्स यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही बटन को छोड़ देते हैं जीरो पे आ जाता है और मशीन बंद हो जाता है। अंदर देखिए साइड से देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे एक सेफ्टी स्विच दिया गया है, तो आप जार को अंदर बिठाते हैं तो वही मशीन ऑन होता है। साइड से देखिए, बैक साइड पे यहाँ पे केबल निकली हुई है। केबल काफ़ी छोटी है, एक मीटर की केबल है और थोड़ी लंबी होनी चाहिए थी। प्लग की बात करते हैं तो जीसीसी कंट्रीज में यूज़ होने जाने वाले प्लग है। नीचे देख लेते हैं तो आप फैन को देख सकते हैं और अंदर मोटर भी नज़र आती है। और यहाँ पे है रबर फिट, तो आप इसे टेबल पे रखते हैं, किचन पे रखते हैं और मशीन को ऑन करते हैं तो ये मूव होता नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं उसकी डिटेल, तो ये प्रिंट की गई है, ये स्टिकर नहीं है। Philips model number H R two zero four one thirty A C two twenty volt to two forty volt fifty sixty hertz four hundred fifty watt का मोटर है, मेड इन चाइना। अभी ब्लेंडर मशीन को ऑन करके आपको दिखाता हूँ। प्लग को मैंने प्लग इन कर दिया है। अभी ब्लेंडर मशीन को ऑन करते हैं, लेकिन ब्लेंडर मशीन ऑन होगा नहीं क्योंकि यहाँ पे एक सेफ्टी स्विच है। आप चॉपर को नहीं तो कोई भी जार को अंदर बिठाते हैं तो ही ब्लेंडर मशीन ऑन होता है। तो सबसे पहले मैं चॉपर जार को अंदर बिठा देता हूँ। अंदर बिठाने के बाद आपको ऐसे क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा। अभी ऑन करते हैं, पल्स ऑन करते हैं। अभी ब्लेड जार को अंदर बिठाते हैं, पल्स ऑन करते हैं। तो मैं आपको कुछ आइटम बना के नहीं दिखा रहा हूँ, जूस बना के भी नहीं दिखा रहा हूँ, क्योंकि ये जो ब्लेंडर है मैंने मेरे दोस्त के पास लिया है अनबॉक्सिंग का वीडियो बनाने के लिए। तो ये है 1.9 लीटर का जार, तो इसे भी अंदर बिठा के इसे घुमा दीजिए और लॉक कर दीजिए। अभी ऑन करते हैं, इसे बाहर निकाल देते हैं। दोस्तों वीडियो में आपने देखा Philips Blender series 3000 H R two zero four one blender machine का रिव्यू। तो आप ये ब्लेंडर मशीन परचेस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। क्वालिटी बहुत ही अच्छा है ब्लेंडर मशीन का। ब्लेंडर मशीन बार बार नहीं लिया जाता है, तो आप एक बार ब्लेंडर मशीन परचेस कीजिए, अच्छा क्वालिटी का परचेस कीजिए, अच्छा कंपनी का परचेस कर लीजिए। इसमें और एक मॉडल आता है सिक्स हंड्रेड what का, मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। तो ये सिक्स हंड्रेड what का मशीन है, इसकी प्राइस है one hundred fifty nine riyal Saudi में लुलु शॉपिंग मॉल में। और इसकी प्राइस है, इसे भी मैंने लुलु शॉपिंग मॉल से परचेस किया है और आप इसकी प्राइस देख सकते हैं यहाँ पे Philips Blender 99 रियल में। तो इंडिया का हो गया बाईस सौ रुपये। तो ये ब्लेंडर मशीन मैंने बाईस सौ रुपये में परचेस किया है। इंडिया में ये ब्लेंडर मशीन नहीं मिलता है, ऑनलाइन भी नहीं मिलता है और ऑफलाइन भी नहीं मिलता है। ऑनलाइन मैंने चेक किया अमेजन पे और फ्लिपकार्ट पे ये मॉडल का ब्लेंडर नहीं मिलता है। फिलिप्स का ब्लेंडर मिलता है लेकिन वो दूसरा मॉडल का मिलता है। तो आपको अगर यही मॉडल का परचेस करना है तो आप दुबई से, कतर से, सऊदी से, कोई भी जीसीसी कंट्री से परचेस कर सकते हैं। आपको ये ब्लेंडर जीसीसी कंट्रीज में आसानी से मिल जाएगा। तो आपका कोई दोस्त या रिश्तेदार अगर सऊदी में है, दुबई में है, तो उसे बोल के आप ये ब्लेंडर मंगवा सकते हैं अपने लिए। तो दोस्तों आप इसे परचेस करना चाहते हैं, आपका मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं, उसका आंसर मैं आपको दूंगा। तो अभी वीडियो को एंड करने का समय आ गया, वीडियो को एंड करते हैं। चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेगी। वीडियो को एंड करते हैं।